हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आज ये हमारी तेईसवें नंबर की वीडियो है और आज भी हम सेशन के लास्ट में पहले कुछ करंट अफेयर्स का रिवीजन करेंगे जिनको हमने कल पढ़ा था, और उसके बाद स्टैटिक जीके के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। तो पहला है, तेईस जुलाई से शुरू हो रहे टोक्यो ओलंपिक में भारतीय दल के ध्वजवाहक के रूप में मैरी कॉम व मनप्रीत सिंह को नामित किया गया है। अब यदि बात की जाए इनका संबंध किन किन खेलों से है, तो मैरी कॉम छः बार की विश्व चैंपियन मुक्केबाज हैं और मनप्रीत सिंह पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हैं। और अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि मरियप्पन थंगावेलु जो एक पैरा एथलीट हाई जंपर हैं, इनको टोक्यो पैरा ओलंपिक के लिए ध्वजवाहक के रूप में नामित किया गया है। अब टोक्यो की बात हुई है तो इसके बारे में जान लेते हैं एक बार फिर से। ये हमारे बत्तीसवें नंबर के ओलंपिक होंगे जो 2021 में होने जा रहे हैं। इनका आयोजन 23 जुलाई से ले लेके 8 अगस्त के मध्य में होगा। और अभी भारत की तरफ से ओलंपिक के लिए एक सॉन्ग जारी किया गया था जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। इसका नाम था लक्ष्य तेरा सामने। तो ये कुछ विशेष तथ्य थे। और यदि पहली बार ओलंपिक खेलों की बात की जाए तो इनका आयोजन वर्ष 1896 को एथेंस में हुआ था। अगला देखते हैं, हाल ही में चीन ने एक नए मौसम उपग्रह एफ वाई थ्री ई का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। अब यदि बात की जाए एफ वाई थ्री ई इसका कार्य क्या होगा, तो यह मौसम के पूर्वानुमानों को बताएगा और इसके साथ साथ समुद्र की सतह के तापमान पर भी निगरानी रखेगा। तो यह चीन ने प्रक्षेपित किया है। अगला देखते हैं,
हाल ही में क्रिकेट में इंग्लैंड के तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने 1000 विकेट पूरे कर लिए हैं और इसी के साथ एंडरसन इस सदी में 1000 विकेट पूरे करने वाले चौदहवें गेंदबाज बन गए हैं। और यदि करंट से रिलेट किया जाए तो क्रिकेट से ही संबंधित मैंने एक न्यूज़ आपको बताई थी कि भारतीय कप्तान मिताली राज महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने वाली क्रिकेटर बन गई हैं। और इन्होंने रिकॉर्ड किसका तोड़ा था, तो इंग्लैंड की पूर्व कप्तान चार्लोट एडवर्ड का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा था। चार्लोट एडवर्ड ने दस हज़ार दो सौ तिहत्तर रन बनाए थे और मिताली राज ने दस हज़ार तीन सौ सैंतीस रन बनाकर इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अगला देखते हैं,
बॉलीवुड के जाने माने दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार का अट्ठानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। यह लंबे समय से एक बीमारी से ग्रसित थे, जिनके चलते इनका निधन हो गया है। अब यदि वास्तविक नाम की बात की जाए तो इनका वास्तविक नाम यूसुफ खान था, परंतु फिल्म इंडस्ट्री में आने के बाद एक डायरेक्टर के कहने पर इन्होंने अपना नाम दिलीप कुमार रख लिया था। और यदि बॉलीवुड में इनकी उपाधि की बात की जाए तो ये ट्रेजेडी किंग के नाम से मशहूर थे और इन्हें अभी तक सबसे ज़्यादा बार आठ फिल्म फेयर अवार्ड मिल चुके हैं। अगला देखते हैं, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2021 का आयोजन 20 नवंबर से 28 नवंबर के मध्य गोवा में किया जाएगा और भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का ये फिफ्टी सेकेंड नंबर का संस्करण होगा। यदि इस महोत्सव की शुरुआत की बात की जाए तो वर्ष उन्नीस सौ बावन से इसकी शुरुआत होती है, जिसका उद्देश्य होता है फिल्म निर्माण कला की उत्कृष्टता को दर्शाने के लिए दुनिया भर के सिनेमा घरों को एक आम मंच प्रदान करना। तो इस बार ये गोवा में आयोजित किया जाएगा। अगला देखते हैं, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने खादी प्राकृतिक पेंट का एक वर्चुअली उद्घाटन किया था और ये भारत का पहला और एकमात्र पेंट होगा जिसका उद्देश्य होगा युवाओं व उद्यमियों को इस प्रकार के प्राकृतिक पेंट के उत्पादन के लिए प्रोत्साहित करना। तो इस खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर ये स्वयं बने, यानी नितिन गडकरी इसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए। इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, हाल ही में श्री रामनाथ कोविंद, जो कि वर्तमान में हमारे देश के राष्ट्रपति हैं, इन्होंने आठ राज्यों के राज्यपाल नियुक्त किए हैं, जिनकी लिस्ट मैंने नीचे बनाई है। तो देखते हैं क्या-क्या बदलाव हुए हैं। पहले नंबर पर हैं डॉक्टर कंभमपति बाबू, ये मिजोरम के राज्यपाल बन गए हैं। फिर हैं श्री बंडारू दत्तात्रेय, ये हरियाणा के राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। उसके बाद हैं थावरचंद गहलोत, ये कर्नाटक राज्य के राज्यपाल बने हैं। फिर है मंगू भाई छगन भाई पटेल, ये मध्य प्रदेश के राज्यपाल बने हैं। उसके बाद हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये गोवा के राज्यपाल बने हैं। उसके बाद है राजेंद्र अरलेकर, ये हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल बने हैं। उसके बाद है रमेश बैस, इनको झारखंड का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। और उसके बाद हैं सत्यदेव नारायण आर्य, ये त्रिपुरा के राज्यपाल बने हैं। तो ये टोटल आठ राज्यों के राज्यपाल हैं जिनका अभी रामनाथ जी के द्वारा बदलाव हुआ है।
तो आज के इस करेंट अफेयर्स की श्रृंखला में इतना ही। अब देखते हैं जो हमने कल करेंट अफेयर्स पढ़े थे उनका एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में फार्मूला वन ड्राइवर यानी मैक्स वेरस्टैपेन ने Australian Grand Prix F1 race जीत ली है और इसी के साथ इन्होंने लगातार तीन रेसें जीती हैं तीन जून से चार जुलाई के मध्य में, जिनमें है French Grand Prix, Australian Grand Prix, उसके बाद अब ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स। अगला है भारतीय कप्तान मिताली राज महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने वाली क्रिकेटर बन गई हैं। उसके बाद हमने देखा था वर्ल्ड जूनोसिस डे जो हम 6 जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं। ये किस प्रकार के रोग होते हैं? तो ऐसे संक्रामक रोग जो जानवरों से मनुष्यों में और मनुष्यों से जानवरों में फैलते हैं। इनके उदाहरण के तौर पर इबोला, स्वाइन फ्लू, एन्सेफेलाइटिस और कोविड नाइन्टीन जैसी बीमारियों को आप देखेंगे। फिर हमने देखा था देवेंद्र झाझरिया ने टोक्यो टोक्यो पैरा ओलंपिक्स के लिए राष्ट्रीय चयन ट्रायल में विश्व रिकॉर्ड बनाया है और टोक्यो पैरालंपिक्स को क्वालिफाई किया है। यदि खेल की बात की जाए तो देवेंद्र झाझरिया का संबंध भाला फेंक से है। उसके बाद हमने देखा था कर्नाटक के के एस आर बेंगलुरु स्टेशन पर देश का पहला movable fresh water tunnel aquarium खोला गया है, जो कि अमेजन नदी की अवधारणा पर बनाया गया है। उसके बाद हमने पढ़ा था केंद्र सरकार ने एल आई सी अध्यक्ष की सेवानिवृत्ति आयु साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है। अगला है photo sharing social media platform Instagram पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले भारतीय सेलिब्रिटी विराट कोहली बन गए हैं। फिर देखा था हमने भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद व भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा हरित धारा नाम की एक एंटी मिथेनोजेनिक फील्ड सप्लीमेंट का निर्माण किया गया है, जिसका उद्देश्य क्या होगा कि मवेशियों में जो मीथेन उत्सर्जन होता है उसमें कमी करना, जिसके फलस्वरूप दूध के उत्पादन में वृद्धि हो सके। फिर हमने देखा था आंध्र प्रदेश ने एक साल्ट नामक कार्यक्रम की शुरुआत की है, जिसका पूर्ण रूप है सपोर्टिंग आंध्राज लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन, जिसका उद्देश्य होगा स्कूली शिक्षा में सुधार करना और शिक्षकों को भी बताना कि वे अपने शिक्षण कौशल को किस प्रकार बेहतर कर सकते हैं। तो ये कुछ कल के करंट अफेयर्स थे जो हमने देखे थे। अब स्टैटिक जीके का रिवीजन कर लेते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है जो जांघ में होती है। फिर है मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज कान में स्थित होती है। चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? तो ये कुली कुतुब शाह थे। उसके बाद सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य गोवा में स्थित है और यदि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए तो ये जम्मू कश्मीर में है।
अगला है, भारत का प्रथम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कौन सा था? तो ये सेवा समुद्रम था जो कि कर्नाटक में है। फिर है भारत की सबसे लंबी नदी वेम्बानड झील जो कि केरल में स्थित है। फिर है भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी गोदावरी है। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।